नमस्कार। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई। हार क्या गई, बुरी तरह हार गई। और दूसरी तरफ भारत की राजनीति में कांग्रेस का मरसिया पढ़ा जा रहा था, लेकिन कांग्रेस में जान आ गई। और अब ये सवाल उठने लगा, लोग बातें करने लगे कि क्या कर्नाटक का मूड देश का मूड है? क्या कर्नाटक के चुनावी नतीजों के बाद 2024 की लड़ाई बहुत दिलचस्प हो जाएगी? अभी देश में कई विधानसभा चुनाव बाकी है। तेलंगाना, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के चुनाव इसी साल के अंत में होंगे। तब उसके बाद भी ये पता चलेगा कि देश का मूड क्या है। लेकिन कर्नाटक चुनाव में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अपनी ताकत लगाई थी, जिस तरीके से धर्म का कार्ड खेला था, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, यो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ताकत लगाई, बजरंग बली का उद्घोष किया और टीपू सुल्तान को एक घेरे में लिया, उससे ये कहा जाने लगा कि जितनी ताकत कर्नाटक में लगानी थी बीजेपी ने उससे ज़्यादा लगाई और जितनी सीटें पानी थी उसकी आधी न पा पाई। तो अब मैं दिल्ली में हूं और दिल्ली के कनॉट प्लेस पर आपको पता है कि लोग हर तरह के, हर जगह के लोग रहते ही हैं। तो मैं जैसे जो जहां रहता है उससे बातचीत करना शुरू कर देता हूं। तो आज इसी बात पर कि क्या कर्नाटक के चुनावी नतीजों से देश का मूड बदल रहा है या ये कहना अभी बहुत जल्दबाजी है और कर्नाटक के चुनावी नतीजे एक राज्य तक सीमित है। यहाँ कुछ लोग हैं, आपको क्या लगता है जो मैंने बोला उसके बारे में आपका क्या विचार है?
देखिए, देश का मूड बदल रहा है हम ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं और उनकी सरकार पे पिछले दस साल से जनता भरोसा दिखा रही है, आगे भी भरोसा दिखाएगी। और कर्नाटक में जो तो लोकतंत्र है, हार जीत लगी रहती है, एक राज्य हारे हैं बाकी राज्य जीत जाएंगे। और 2024 में भी श्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे। हमें उनके नेतृत्व पे पूरा भरोसा है कि देश को ऐसा ही नेतृत्व है। कर्नाटक से देश का भविष्य तय हो जाएगा ऐसा नहीं है।
कुछ यार, ये एक चावल देख के अब पका है उससे पूरा अंदाजा लगता है कि पूरा पका है। जब पूरी ताकत लगा दी, बजरंग बली का नाम ले लिया, टीपू सुल्तान को विलेन तक बना दिया और कोई काम ऐसा था जो छोड़ा नहीं, उसके बावजूद अगर हार हुई है तो ये ना माना जाए कि नरेंद्र मोदी का करिश्मा, नरेंद्र मोदी का जलवा कुछ कम हो रहा है।
देखिए, चावल वा...
यही कर्नाटक था जब 2018 में तय था कि siddaramaiah वापसी कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी ने इसी तरह की, इससे कम ताकत लगाई थी, इसी तरह की ताकत लगा के बीजेपी को नंबर एक पार्टी बना दिया था।
चावल वाला उदाहरण यहाँ पर नहीं दिया जा सकता कि चावल का एक दाना देखकर पूरा चावल बना है कि नहीं, ये बता केवल एक राज्य से पूरे देश का मूड नहीं बताया बनाया जा सकता। और रही बात भाजपा की कि मुस्लिम कार्ड हिंदू कार्ड खेला, ऐसा नहीं है। भाजपा का नारा है सबका साथ सबका विकास। वो किसी एक धर्म को प्रश्रय देते हैं, किसी और का विरोध करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबका साथ सबका विकास नारा है और उस पर मोदी जी और भाजपा खड़ी भी उतरते हैं।
बजरंग बली का नारा लगाते हैं तो क्या है?
तो बजरंग बली धार्मिक नारा थोड़ी, मतलब बजरंग बली सांप्रदायिक नारा थोड़ी है, वो तो एक आराधना का विषय है। जय बजरंग बली जय सिया राम, जय श्री राम, जय बजरंग बली, अल्लाह अकबर, धार्मिक नारे हैं, कोई सियासी नारे नहीं है।
दल बजरंग दल एक ही है।
कोई भी हिंदू है, कोई मुसलमान है, अपना अपना धार्मिक नारा लगाए, उससे क्या, मैं तो कह रहा हूं ना।
अरे यार ये तो सनातन से जय सिया राम चल रहा था ना, सिया राम तो ठीक है, जय सिया राम भी ठीक है, ये जय श्री राम जब आप कहते हो तो इसमें आक्रामकता नजर आती है, नहीं आती?
हाँ हाँ हाँ, प्रभु जी श्री का मतलब ही लक्ष्मी होता है, सीता मैया होती है, हर श्री का मतलब नारी शक्ति से ही होता है। उसमें
जय श्री राम ये नारा 1990 के बाद आया, अभिवादन हो रहा, उसके पहले कोई नहीं कहता था।
और श्री नारायण कब से है? श्री नारायण, श्री नारायण तो बहुत पुराना है। लक्ष्मी जी श्री है, नारायण है, श्री नारायण जैसे होता है वैसे श्री।
अरे श्री नारायण नहीं। अच्छा बताइए आपका नाम क्या है?
मेरा नाम Mohd Faiz खान है और मैं गो सेवक हूँ। उल्टा हो गया मामला पूरा। Mohd Faiz खान सुन के आप सोच रहे हैं भाई ये तो, मैं निष्पक्ष बात करता हूँ, मैं मुस्लिम हूँ पर मैं निष्पक्ष बात करता हूँ। देखिए आप इस बात को समझ जाइए।
अरे यार इसमें
और मैं पूरा हनुमान चालीसा सुना सकता हूँ आपको यहाँ पर बैठकर, क्योंकि हनुमान चालीसा कोई गलत चीज़ नहीं है सर, बहुत पवित्र चीज़ है।
ये मैंने कब कहा?
क्योंकि बजरंग बली का नाम पवित्र है, क्योंकि राम का नाम पवित्र है, अल्लाह का नाम पवित्र है, गॉड का नाम पवित्र है, वाहे गुरु का नाम पवित्र है, कोई भी ले सकता है। अब उसको ये क्यों सोच रहे हैं बजरंग बली का नाम लेके हार गए? अब बजरंग बली का नाम लेके जीत जाते हैं तो फिर आप कहते हैं कि ये धार्मिक कार्ड खेला।
तो आप, अरे कांग्रेस ने भी खेला, इसमें मैंने एक का नहीं कहा। बजरंग दल का नाम कांग्रेस, जब ऑलरेडी पीएफआई बैंड थी तो कांग्रेस के बजरंग दल का नाम लिखने की जरूरत क्या थी?
नहीं,
उसने भी ये कार्ड इसलिए खेला कि मुस्लिम वोटों का बंटवारा ना हो, जेडीएस की तरफ जो जाता है वो न जाए, मेरी तरफ आ जाए, उसका फायदा उसको मिला। जितना जेडीएस को नुकसान हुआ वही वोट कांग्रेस को मिला।
यदि हम केवल ये सोचें कि बजरंग दल पे बैन की बात करने से कांग्रेस जीत गई तो जनता अभी ऐसी तो नहीं है भारत की कम से कम।
नहीं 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 नहीं, केवल यही कार्ड नहीं, मैं कह रहा हूँ मुस्लिम वोट यूनाइट हुआ कांग्रेस पे।
हाँ नहीं, मैं इसको ऐसा नहीं मान सकता कि यदि बजरंग दल पर बैन की बात से मुस्लिम यूनाइट हो जाएंगे तो कांग्रेस तो पूरे देश में जीत जाती। कांग्रेस तो के, कांग्रेस तो केंद्र केंद्र में भी यही बात कर रही थी कि भाई ये आरएसएस पे बैन लगाओ, बजरंग दल पे बैन लगाओ, तो कहाँ जीती केंद्र में?
अरे यार एक ही चीज नहीं, हिजाब।
दस साल से नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, आप देखिए ना।
अच्छा तो क्या नाम बताया आप?
Mohd Faiz खान,
फैज साहब, आप कहाँ के रहने वाले,
मैं रायपुर छत्तीसगढ़ से हूँ। <laughs> किसी पार्टी में नहीं है, समाज सेवा को निष्पक्ष बात करता हूँ, किसी पार्टी में नहीं हूँ मैं।
किस पार्टी में? अरे ऐसा तो हो ही ऐसा हो ही नहीं सकता।
आप पूरे भाजपा की लिस्ट उठा के देख लीजिए, कांग्रेस की लिस्ट, मैं किसी का सदस्य नहीं हूँ, एकदम निष्पक्ष। मैं गो सेवक हूँ, लेकिन गो सेवा करता हूँ।
तो गौ सेवा के नाम पर जो ये बजरंग दल वाले और तमाम गोवंश रक्षक कई लोगों पर उन्होंने अटैक किया अलवर में, यहाँ वहाँ देखते ही सुनते हैं।
अरे प्रभु जी, जितने गोरक्षक मरे हैं, शहीद हुए हैं, चोटें लगी हैं, घायल हुए हैं, उनके सामने कुछ नहीं है। हमारे पास तो सारे गोरक्षकों का रिकॉर्ड है ना, कितने लोगों के घर बर्बाद हो गए, अपना सब कुछ धन लगा दिया, दौलत लगा दिया, इज्जत लगा दी, कोर्ट का जो गोरक्षकों, हाँ
तो एक बात बताइए फैज, ये जो देश में इस समय कहा जा रहा है कि हिंदू और मुस्लिम के बीच में बहुत खाई है, ये जो है नफरत की राजनीति हो रही है दोनों तरफ से, मैं ये कोई एक, इसको आप एक ऐसा मुसलमान जिसको हनुमान चालीसा भी याद है, जो अपने को गौवंश रक्षक कह रहा है, तो उसको वो इसको कैसे देखता है?
हिंदू मुसलमान की खाई इस देश में ना कभी थी, ना कभी है, ना कभी रहेगी। देखिए, हमारा देश जो है मोहब्बत से चलने वाला देश है। नफ़रत बांटने वाले कितनी भी नफ़रत बांटें, नफ़रत बटेगी नहीं। आज भी ये देश इसलिए चल रहा है कि एक तरफ राम रह रहे हैं, एक तरफ रहीम रह रहे हैं, वो ईद में शामिल हो रहा है, ये होली दिवाली में शामिल हो रहा है, दोनों मिल के रहते हैं। कोई राजनीतिक दल इनको बांट नहीं सकता और राजनीतिक दलों की विचारधारा से मैं जनता के इस प्रेम को समाप्त भी नहीं मान सकता।
तो आप ये मानते हैं जो बीजेपी के ऊपर धर्म का कार्ड, ये बीजेपी पर जो हिंदू मुसलमान का कार्ड खेला कहते हैं लोग, खेलते हैं, इसको आप क्या मानते हैं?
उनका ये काम,
मानते हैं नहीं मानते?
बीजेपी कभी धर्म का कार्ड नहीं खेलती है, चाहे चाहे देखिए कांग्रेस भी नहीं खेलती है।
कांग्रेस खेलती है
मैं किसी राजनीतिक दल का विरोध या सपोर्ट नहीं करूँगा, लेकिन धर्म के नाम पे जो बंटवारा हुआ था ना सर, उस समय कौन लोग थे वो हम अच्छे से जानते हैं। मैं कोई कांग्रेस पे आरोप नहीं, आप खुद देख लीजिए, सेना में चाहे गिनती हो कि इस जाति के आधार पर, उस जाति के आधार पर, और कश्मीर में जो 370 बनी रही लंबे समय तक और दो विधान चलते रहे, ये सब किन लोगों के समय में हुआ है देश का विभाजन की, ये आप समझ जाइए। कांग्रेस का विरोध नहीं कर रहा हूँ, सच्चाई दिखा रहा हूँ मैं आपको।
तो ये तो मुसलमानों पर ही आरोप लगता है, वो कट्टरता का आरोप लगता है।
वो कौन सी पार्टी थी जी, आप देखिए उस समय कौन सी पार्टियों ने ये सब काम किया है। और मुसलमानों पे कट्टरता, मुसलमानों पे कट्टरता का आरोप जो लगता है ना, तो कश्मीर में जिन युवकों को हथियार दिया गया, जिन लोगों के प्रश्रय के कारण दिया गया, वो कौन उसको प्रोत्साहित कर रहे थे 370 को लागू करके?
अच्छा बंटवारा,
370 समाप्त हुई, देखिए काफी हद तक आतंकवाद समाप्त हुआ है। तो वो कौन सी पार्टी देखिए और किस पार्टी के कारण ये हो रहा है।
अरे छोड़िए, वो इतिहास में ज्यादा हम बात, हनुमान चालीसा सुना पाएंगे?
हाँ,
सुनाइए तो।
श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी, बरनउ रघुबर बिमल जसु दो जोदायक फलचारी, बुद्धिहीन तनु जान के सुमरौ पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु मोहि
अरे बस बस, इतना तो हमको नहीं याद है।
गायत्री मंत्र भी बड़ा शानदार सुना देंगे आपको ये फैज साहब,
कलेश विकार।
हाँ,
गायत्री मंत्र भी बहुत शानदार सुना देंगे आपको जी।
और रावण रचित शिव तांडव स्त्रोतम भी सुना देंगे सर।
इनका कुछ इंटरेस्ट अलग तरह का लग रहा है।
देखिए आप इसमें इंटरेस्ट की क्या बात, ये तो ये यहाँ पर बैठकर जो इन्होंने बात करी है वो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तानियत की बात करिए, भारतीयता की बात करिए,
आप इनके मित्र हैं?
जाहिर बात है
आप भी रायपुर से हैं?
मित्र हैं, बड़े भाई हैं, ये दिल्ली के, ये इन्हीं के साथ हम घूमने आए।
ना। मैं दिल्ली से हूँ, मैं दिल्ली से हूँ,
तो ये जो बात कह रहे हैं उससे आप इत्तेफाक रखते हैं?
मैं बिल्कुल पूरी तरह से मुत्तफिक हूँ इनकी हर बात से।
कर्नाटक का मूड देश का मूड तो हो नहीं सकता है।
देखे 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 सुन लीजिए, तीनों चुनाव अलग है, निगम निगम का चुनाव अलग है, विधानसभा अलग है, लोकसभा अलग है। अगर विधानसभा कर्नाटक भारतीय जनता पार्टी हारी है तो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी जीती भी है।
बिल्कुल।
तो आप अगर उत्तर प्रदेश, क्योंकि देश का सबसे बड़ा राज्य है, वहां पर भारतीय जनता पार्टी जीती है
और एक भी सा, सा, सारे के सारे मेयर जीती है, लेकिन उसकी चर्चा कम हो रही है, कर्नाटक के चुनाव की चर्चा ज्यादा हो रही है।
जी। जी, वो उसकी इसलिए हो रही है ना जी, अगर आपने व्हाइट कपड़ा पहन रखा और उस पर अगर एक स्पॉट आ जाए, ब्लैक स्पॉट आ जाए, तो लोग उस ब्लैक स्पॉट की ही बात करेंगे। तो कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा काम होगा कि वो कर्नाटक, क्योंकि जिस तरह से कांग्रेस की हाल की हालत चल रही थी और देखा जाए तो सियासत उसकी बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो रही थी, तो उसके लिए कर्नाटक ने भले से बूस्ट का काम किया हो, तो इसलिए चर्चा उसकी नज़र आ रही है, उसकी चर्चा हो रही है।
तो एक बात बताइए, आ, आपको क्या लग रहा है? अच्छा, छत्तीसगढ़ में अगला चुनाव होना है तो चार महीने बाद ही होना है, कांग्रेस बीजेपी फिर वहाँ आमने सामने होंगे। आपको क्या लगता है छत्तीसगढ़ में?
देखिए, क्योंकि वहाँ छत्तीसगढ़ की जनता तय कर चुकी है और वहाँ छत्तीसगढ़ में पूरी तरह से बदलाव नज़र आ रहा है। इस बार भारतीय जनता पार्टी की बिल्कुल पूरी तरह से पूर्ण बहुमत से सरकार छत्तीसगढ़ में बनने वाली है।
भाजपा में आप हैं?
ना, मैं भाजपा में तो नहीं हूँ। अगर मैं किसी को सपोर्ट कर रहा हूँ तो क्या मैं उस, उस पार्टी का हो गया सर?
अरे भाई मैं पूछ रहा हूँ, पूछना भी जरूरी है ना।
ना, मैं भाजपा से नहीं हूँ।
हमें केंद्र की सरकार पे भरोसा है, मोदी जी पे भरोसा है,
हाँ?
देखिए, क्योंकि मोदी जी ने जो बात करी है ना, मोदी जी ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास वाली बात करी है।
केंद्र की सरकार सरकार पे भरोसा।
उन्होंने किसी एक तबके की या एक, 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 एक सियासी जमात की बात नहीं करी।
देखिए, मैं एक बात कहना चाहता हूँ साहब, देखिए देखिए
2024 में कोई लड़ाई है आपके हिसाब?
देखिए, लिख कर दे देता हूँ मैं आपको, लिख कर रख लीजिएगा। अगर मोदी जी की 330 से कम सीटें आई ना तो आप मेरे पास आ जाइएगा, 330 प्लस आएंगी, 330 से ज़्यादा बता रहा हूँ
अब देखिए मैं
ए, एक चीज बस समाप्त कर दीजिए कि मुसलमान है तो वो कांग्रेसी के कांग्रेस का सपोर्ट करेगा और हिंदू है तो भाजपा का सपोर्ट।
मैं आपको।
आम जनता में भी कई मुसलमान ऐसे हैं जो भाजपा या मोदी जी का समर्थन करते हैं, बहुत सारे हिंदू ऐसे हैं जो कांग्रेस और समाजवादी का करते हैं। तो ये मानसिकता बदल दीजिए कि मुसलमान है तो इधर होगा, हिंदू है तो इधर होगा।
क्या आपको बताएं, एक बात बताएं, अरे एक बात बता रहा हूँ, मथुरा में एक बाजार है राया, वहाँ एक टायर की दुकान है और उनके मालिक का नाम मैं भूल गया।
जी प्रभु जी बोलिए। जी जी
इसी तरह मैं आप जैसे आप लोग बैठे थे, मैं किसी से कुछ नाम पूछ के पहले से सिखा पढ़ा के तो मैं शुरू करता नहीं।
जी जी हाँ एकदम एकदम, हम आपको जानते हैं, देखते रहते हैं हम आपको, बहुत अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं आप इसे।
तो हम आपने देखा होगा यहाँ मैं एकाएक शुरू हो गया तो मुझे तो इसी तरह मैं एक चौराहे पर गया था एक बार, तो मुस्लिम है, तो उन्होंने हमसे कहा कि भारतीय जनता पार्टी से लड़ने के लिए सबसे पहले अब मुसलमानों को ही भाजपा का झंडा उठाना पड़ेगा।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
अब वो भाजपा से दूर रह के भाजपा की बातों को नहीं समझा जा सकता, अब भाजपा के झंडा उठाएंगे तभी सबके समझ में आएगा। तो ये जो दूरी है इसको बांट बांटने के लिए या सही चीज़ है, तो ये हमको लग रहा है आप लोग भी झंडा उठाने ही वाले हैं भाजपा की जल्दी।
बिल्कुल। मैं आपकी निष्पक्ष रिपोर्टिंग की और बिना प्री प्लान्ड की इसकी तारीफ करता हूँ। लोग प्लान करते हैं पहले से कोई, आपने अच्छा कोई अच्छा लगा मुझे, अच्छा आपकी रिपोर्टिंग की मैं तारीफ।
मैं नहीं करता। चलिए आपने बात, आप लोगों ने बात की, इसका बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, thank.